Hello friends, welcome to my YouTube channel Technical Skills. Technical Skills में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम कुलदीप सिंह है और मैं आज Industrial Automation का पहला लेक्चर लेने जा रहा हूँ। इस लेक्चर में आपको Industrial Automation के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो आज हम Industrial Automation से शुरुआत करते हैं। Let's start, शुरू करते हैं। तो ये आपके सामने हमारी पहली स्लाइड है। इसमें Industrial Automation लिखा हुआ है। What is Industrial Automation? Industrial Automation, Industrial Automation के पहले हमें जानना है कि ऑटोमेशन क्या होता है। What is automation? Automation को अगर हम लेमैन की लैंग्वेज में बोलें तो हम कह सकते हैं कोई भी चीज़ ऑटोमेटिकली हो रही है या स्वचालित हो रही है, उसको हम ऑटोमेशन कह सकते हैं। तो ऐसे हमारे जीवन में बहुत सारे उदाहरण, एग्जाम्पल्स मिल जाएँगे। जैसे कि हम पहले हाथ से कपड़े धोते थे, अब मशीन से धोते हैं, तो वो भी एक ऑटोमेशन है, वो भी एक स्वचालित है। तो आप नीचे आप पढ़ेंगे तो उस पर लिखा है डेफिनेशन इसकी, delegation of human control functions to the machine. आप देख रहे हैं पॉइंटर में, delegation of human control functions to the machine और any work that is done by humans is given to the machine और डन बाय मशीन। कोई भी काम जो डेलीगेशन मतलब सौंपना, हमने जो ह्यूमन कंट्रोल फंक्शंस हैं, हमारे द्वारा किए गए जो कार्य हैं, हमने जब वो मशीन को दे दिए, और any work that is done by humans is given to the machine और done by machine is known as automation, उसको हम ऑटोमेशन कहते हैं। जैसे कि मैंने अभी एग्जांपल दिया वॉशिंग मशीन का, वॉशिंग मशीन भी एक एग्जांपल ऑटोमेशन का एग्जांपल है। ऐसे कई एग्जांपल आपको रियल लाइफ में मिल जाएँगे। पहले हाथ से हम हवा लेते थे, गर्मी होती थी, पंखा नहीं होता था, तो अब आजकल हमारे पास इलेक्ट्रिक फैंस हैं, तो वो भी एक एग्जांपल ऑटोमेशन का एग्जांपल है। ऑटोमेशन में हम कोई ज़रूरी नहीं है कि हम किसी कंट्रोलर की मदद करें, मदद लें, बिना कंट्रोलर के भी हम ऑटोमेशन कर सकते हैं। पर हम यहाँ पे पढ़ेंगे Industrial Automation के बारे में। तो Industrial Automation, what is Industrial Automation? Industrial Automation क्या है? डेफिनेशन सेम रहेगी, बस ये जो है ऑटोमेशन हम लोग इंडस्ट्री में यूज़ कर रहे हैं, उसको हम Industrial Automation कहते हैं। अब Industrial Automation में कई एग्जांपल्स मिल जाएँगे, जैसे कि पहले लेबर्स हम यूज़ करते थे कोई सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, आजकल हम कन्वेयर्स यूज़ कर रहे हैं इंडस्ट्री में, जो कि मोटर से चलती हैं और वो कंट्रोल्ड होती हैं PLC से, ड्राइव से। तो ऐसे कई एग्जांपल हैं, जैसे पहले हम कट, कोई कटिंग करते थे वो मैनुअली होती थी, आजकल हम उसको with the help of machine cutter कर सकते, कटर से कर सकते हैं। मिक्सिंग हाथ मैनुअली होती थी, अब वो मशीन के द्वारा की जा सकती है। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं जो आपको Industrial Automation में मिल जाएँगे। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर।
तो सबसे पहले हम जानेंगे what are the advantages of industrial automation. Advantages क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं हम Industrial Automation करने के, हम ऑटोमेशन क्यों कर रहे हैं। सबसे पहला कारण, आप फर्स्ट पॉइंट आप देख सकते हैं, इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी। हमें प्रोडक्शन बढ़ानी है, हम प्रोडक्शन बढ़ाना चाहते हैं। प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए हमें एकमात्र हमारा उपाय है ऑटोमेशन। प्रोडक्शन बढ़ेगा, कब बढ़ेगा? अगर हमारा काम फास्ट होगा। अब अच्छा, हम इससे पहले मैं डिस्कस करना चाहता हूँ प्रोडक्शन हमें क्यों बढ़ानी है, क्योंकि डिमांड ज़्यादा है। प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, सॉरी डिमांड ज़्यादा होगी तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, ठीक है ना। डिमांड को पूरा करने के लिए हमें प्रोडक्शन ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो डिमांड को पूरा करने प्रोडक्शन हम ज़्यादा कैसे करेंगे? अगर हमें मशीनीकरण करना पड़ेगा। हम ऑटोमे Industrial Automation, ऑटोमेशन को हम लोग मशीनीकरण भी कह सकते हैं। तो मशीनी मशीनीकरण करना, हम मशीनीकरण करेंगे, मशीन्स लगाएंगे, मशीन्स जो हैं चौबीस घंटे काम कर सकती हैं, बिना थके काम कर सकती हैं, तो उससे प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। तो increasing productivity can be achieved by industrial automation. Second point है increasing quality. Increasing quality, increasing quality, quality हमें सिर्फ प्रोडक्शन ही नहीं चाहिए, हमें क्वालिटी भी अच्छी चाहिए। क्वालिटी हम कहाँ से गेन कर सकते हैं? क्वालिटी भी हम लोग मशीनीकरण से, ऑटोमेशन से गेन कर सकते हैं, क्योंकि मशीन का जो वर्क होगा that will be precised work, बहुत प्रिसाइज्ड वर्क होगा, एरर फ्री वर्क होगा, जिसमें ह्यूमन एरर्स नहीं होंगे, तो उसकी वजह से हमारी क्वालिटी अच्छी आएगी। तो हम क्वालिटी भी अचीव कर सकते हैं with the help of industrial automation. Third third thing is reducing cost. हमें चीज़ सस्ती भी चाहिए, तो चीज़ सस्ती हमें कब मिलेगी? अगर हम बल्क में किसी चीज़ की प्रोडक्शन करेंगे। तो प्रोडक्शन तो हम लोग बढ़ा ही चुके हैं। Increasing by first point we can say that production will be increased by the help of industrial automation. तो प्रोडक्शन तो बढ़ेगी ही, प्रोडक्शन बढ़ेगी तो कॉस्ट कम हो जाएगी। सेकेंडली लेबर कॉस्ट कम हो जाएगी, हमें लेबर में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ेगा क्योंकि कई लेबर्स का काम एक मशीन कर रही है। Fourth thing is safe working conditions. Safe working conditions, कई ऐसी जगह, कई ऐसी, कई ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, कई ऐसी जगह होती हैं जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड होती है, या हैजार्डस कंडीशंस होती हैं जहाँ पे हमारे लेबर या हम लोग ह्यूमंस काम नहीं कर सकते, वहाँ पे हम मशीन से काम लिया जा सकता है। तो हमारे लिए एक सेफ्टी है। आजकल कुछ मशीन्स भी ऐसी आ गई हैं जिसमें सेफ्टी मेजर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, जिससे हम लोग सेफ होते हैं। हमको जैसे एक बटन प्रेस करना है और everything will be done by the machine. And the next thing is time saving. Definitely time will be saved. अगर मशीन काम करेगी तो फास्ट काम होगा, टाइम सेव हो जाएगा हमारा, हम उतने टाइम में और कुछ काम भी कर सकते हैं। And last is the less human efforts. Less human efforts, हमें ज़्यादा एफर्ट्स करने की ज़रूरत नहीं है, हमें जैसे एक बटन प्रेस करना है and everything will be done by the machine. तो ह्यूमन एफर्ट्स कम होते जा रहे हैं, मशीनी वर्क ज़्यादा होता जा रहा है। तो ये है कुछ एडवांटेजेस Industrial Automation के। Let's go to next slide.
Next is disadvantages. तो कुछ डिसएडवांटेज भी हैं ऑटोमेशन के, कुछ टेक्निकल हैं डिसएडवांटेज, कुछ नॉन टेक्निकल हैं। जैसे कि फर्स्ट मैंने डिस्कस किया है अनएम्प्लॉयमेंट, जैसे कि हम कह रहे हैं कि ऑटोमेशन की वजह से अनएम्प्लॉयमेंट हो रही है, क्योंकि बहुत सारा काम जो है जो लेबर करती थी वो अब मशीन कर रही है, तो लेबर को फ्री होना पड़ रहा है। तो ये भी एक डिसएडवांटेज है Industrial Automation का। सेकंड थिंग इज़ पॉल्यूशन. मशीनीकरण हो रहा है, मशीन से काम हो रहा है, डेफिनेटली पॉल्यूशन होगा ही होगा। थर्ड थिंग इज़ कॉस्टली. जो ऑटोमेशन है एक बड़ा कॉस्टली है। कॉस्टली क्यों है? क्योंकि इनिशियल कॉस्ट हमें कुछ ना कुछ इन्वेस्ट करनी पड़ती है। फ्रेंड्स, अगर आपको गर्मी लग रही है, आपको हवा लेनी है, आप कोई अखबार या कॉपी से हवा ले सकते हैं, पर अगर आपको फ़ैन से हवा लेनी है तो आपको फ़ैन क्रिएट करना पड़ेगा, फ़ैन बनाना पड़ेगा। फ़ैन बनाने का एक कॉस्ट है जो आपको पे करनी पड़ेगी। फिर आपकी जो इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट है, मेंटेनेंस कॉस्ट है, वो सब चीज़ें कॉस्ट भी इंक्लूड करके ऑटोमेशन एक कॉस्टली है। Last but the not the least, skilled labour requirement. Automation जो है स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट को बढ़ाता है। स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट क्यों बढ़ रही है? क्योंकि जितना भी काम होगा मशीन्स पे होगा, तो लेमन इस काम को नहीं कर सकता, तो जिसको कुछ जानकारी है वही कर सकता है। पर जैसे कि हमने फर्स्ट पॉइंट में डिस्कस किया, अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट हो रही है लेमन की, हमें रिक्वायरमेंट जिसकी एम्प्लॉयमेंट जिसकी क्रिएट हो रही है वो है स्किल्ड लेबर। तो स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट बढ़ रही है। अगर कोई फ़ैन ख़राब होता है या टीवी ख़राब होती है तो एक टेक्निकल पर्सन ही उसको रिपेयर कर सकता है। तो रिक्वायरमेंट हमारी जो स्किल्ड लेबर की वो ऑटोमेशन बढ़ा रहा है। So these are some disadvantages that I have discussed. Let's move to next slide. Friends, here we will discuss history of Industrial Automation. History of Industrial Automation का यहाँ पे डिस्कस करने का मतलब है कि पहले क्या होता था इंडस्ट्री में और इंडस्ट्री की ग्रोथ कैसे कैसे होके आज इंडस्ट्री में क्या यूज़ हो रहा है, वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। First point is manual control. You can see manual control. Manual control मतलब ह्यूमंस के द्वारा मैनुअली कंट्रोल, हाथ से कंट्रोल करना। तो पहले इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा मैनुअली कंट्रोल काम हुआ करते थे। जैसे कि आ, मैंने आपको एग्जांपल दिया, कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना, कोई कटिंग करना, कोई मिक्सिंग करना, everything is done manually. So हर चीज़ मैनुअली होती थी। तो इससे कुछ जो हमने अभी एडवांटेजेस जो हमने आपके साथ शेयर किए वो सब डिसएडवांटेज थे। प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होती थी, क्वालिटी अच्छी नहीं आती थी, लेबर कॉस्ट पड़ती थी, टाइम सेविंग नहीं था, ह्यूमन एफर्ट ज़्यादा लगते थे, सेफ्टी नहीं थी। ये सब, सब कुछ इसके ड्रॉबैक्स हैं मैनुअल कंट्रोल के। उसके बाद हमारे पास आया न्यूमेटिक कंट्रोल। न्यूमेटिक कंट्रोल हम कह सकते हैं कि सबसे पहले ऑटोमेशन हमने न्यूमेटिक कंट्रोल से स्टार्ट किया। Pneumatic means air pressure control. Air pressure control से हमने सबसे पहले ऑटोमेशन स्टार्ट किया। एयर से, एयर के द्वारा हमने कुछ सिस्टम्स अपने ऐसे डेवलप किए जिससे हम एयर की हेल्प से अपना वर्क करा सकते हैं। आप कई एग्जांपल इसके मिल जाएंगे, जैसे आजकल बसेस में भी यूज़ होता है डोर्स ओपन और क्लोज़ करने के लिए वो न्यूमेटिक कंट्रोल यूज़ किया जाता है। बाकी हाइड्रोलिक भी आजकल यूज़ हो रहा है, न्यूमेटिक के साथ साथ हाइड्रोलिक भी डेवलप हो गया है। हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक आज भी बहुत सारी मशीन्स में आपको मिल जाएगा। पर इसके कुछ ड्रॉबैक थे, तो इसके कुछ ड्रॉबैक ऐसे थे कि न्यूमेटिक कंट्रोल जो था बहुत बल्कि सिस्टम था, एक काफ़ी बड़ा सिस्टम बन जाता था, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे आपके एयर प्रेशर मेंटेन करना पड़ता है आपको, तो इसमें आपको कंप्रेसर चाहिए, पाइप्स लगेंगी आपकी, सेकेंडली आपको कोई पिस्टन वगैरह कोई हैवी चीज़ें यूज़ करनी पड़ सकती हैं। तो न्यूमेटिक कंट्रोल जो कुल मिला के एक बल्कि सिस्टम था। सेकेंडली ड्रॉबैक था कि अगर इस प्रोसेस में अगर एक मैंने कोई प्रोसेस बनाया है, एक कोई मैंने सिस्टम डेवलप किया है, उस सिस्टम का मुझे अब वही सिस्टम जो मैंने डेवलप किया है न्यूमेटिक कंट्रोल में, उसको मुझे किसी और प्रोसेस में यूज़ करना है, तो वो सिस्टम सेम टू सेम दूसरे प्रोसेस में यूज़ नहीं होगा, मुझे उसमें उसको डिसमेंटल करना पड़ेगा, दोबारा से उसको क्रिएट करना पड़ेगा। तो मतलब कि एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड सिस्टम सबके लिए ऑपरेशन में नहीं आ सकता था। तो ये कुछ ड्रॉबैक थे न्यूमेटिक कंट्रोल के। इसके बाद इंडस्ट्री ने तरक्की की और हमने स्टार्ट किया hard wire logic control. You can see the third point, hard wire logic control. Hard wire logic control means electrical system आ गए, इलेक्ट्रिकल सिस्टम आ गए, हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर डिपेंडेंस हो गए, तो हमारे न्यूमेटिक कंट्रोल के ऊपर डिपेंडेंस थोड़ा कम हो गया। फिर हमारे पास ट्रांसफार्मर्स, रिलेज, कॉन्टैक्टर्स, ये सब चीज़ें होंगी। रिले लॉजिक हमारा मेनली कह सकते हैं हमने स्टार्ट किया in this hardware logic control. इसके भी कुछ अपने ड्रॉबैक्स थे, अपना इसमें भी पैनल्स बहुत बल्कि बनते थे, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वायरिंग थी, बहुत सारी तारें आ रही हैं जा रही हैं, कहीं से कोई तार ब्रेक हो रही है तो उसका ट्रबल शूट करना बड़ा मुश्किल होता था। तो ऐसे कई ड्रॉबैक्स थे इसके। थर्ड थर्डली एक प्रोसेस है, प्रोसेस का एक पर्टिकुलर वायरिंग होगी, अगर कोई और प्रोसेस है उसकी वायरिंग डिफरेंट होगी। इस पर एक स्टैंडर्ड वायरिंग आपकी सभी प्रोसेस के अंदर यूज़ नहीं की जा सकती, तो ये भी एक ड्रॉबैक आपका चलता आ रहा था। उसके बाद आया हमारे पास इंडस्ट्री में इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम। इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम आने से चीज़ें कॉम्पैक्ट हो गई, रिलेज मशीन्स हमारी बहुत सारी कॉम्पैक्ट हो गई, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो थे जो हम बड़े होते थे कॉम्पैक्ट हो गए, हमारे पैनल्स कॉम्पैक्ट हो गए। तो इनसे आने से इंडस्ट्री में हमारी कॉम्पैक्टनेस आ गई, चीज़ें थी कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी कम हो गई। पर जो प्रोसेस में एक स्टैंडर्ड वायरिंग, जैसे मैं कह रहा हूँ कि एक प्रोसेस स्टैंडर्ड वायरिंग, प्रोसेस का एक स्टैंडर्ड वायरिंग है, वो स्टैंडर्ड वायरिंग सब जगह यूज़ हो सके, ऐसा प्रोसेस हमारी जगह हमारी इसमें यूज़ नहीं हो पा रहा था। तो हर एक प्रोसेस होता है उसकी अपनी वायरिंग होती है, दूसरा प्रोसेस रहेगा तो आपको वायरिंग चेंज करनी ही पड़ेगी। तो ये ड्रॉबैक सब में आता जा रहा था। फिर हमारे पास आ गया PLC.
PLC is a programmable logic controller और we can say a controller. We started using a controllers. Controllers में हम लोग क्या करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं और जो डिफरेंट इनपुट्स आउटपुट्स हैं उनके साथ कनेक्ट करते हैं। तो PLC के आने से चीज़ें कॉम्पैक्ट डेफिनेटली रही, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वायरिंग कम हो गई और जो हमारा एक ड्रॉबैक चला रहा था कि स्टैंडर्ड वायरिंग वाला, तो हमें अब क्या करना पड़ता है, हमें बार बार प्रोसेस चेंज करने के लिए वायरिंग चेंज करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, हमें प्रोग्राम चेंज करने की ज़रूरत है। तो हम लोग सॉफ्टवेयर में अपना प्रोग्राम चेंज करते हैं तो हमारा hardware according to the software work करता है। तो ये हमारा कुछ ड्रॉबैक्स थे जो हमारे PLC से आके रिमूव हो गए। तो आजकल इंडस्ट्री में आपको PLC मिल रही है, 98 टू 99% इंडस्ट्री आपकी PLC के ऊपर डिपेंडेंट हो गई है। Okay, let's move ahead, next slide पे चलते हैं। हाँ, तो last is Industrial Automation depends on, Industrial Automation depends on three things: field instruments, hardware control and software control. Field instruments में फ्रेंड्स जैसे कि मोटर्स, रिलेज, कॉन्टैक्टर्स या कुछ भी चीज़ें, कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो इंडस्ट्री में फील्ड में यूज़ हो रहा है, that are known as field instruments. तो सबसे पहले जब PLC नहीं थी, SCADA नहीं था, तो everything was controlled by the relay logic. और जैसे कि मैंने आपको पहले स्लाइड में बताया कि hardware logic, hardware control system था, वो हम लोग यूज़ करते थे। तो उसके बाद PLC आ गई, 1970s में PLCs use होनी शुरू हो गई थी। तो 1970s में PLC आ गई। तो फिर नाउ वी कैन सी हम लोग PLC और हमने और PLC और Field Instruments को आपस में इंटरफेस किया है। तो इन दोनों को इंटरफेस करके हम लोग इंडस्ट्री में यूज़ करने लगे। हम लोग प्रोग्राम करते हैं, प्रोग्राम स्टोर करते हैं PLC में, इनपुट जो है वो सिग्नल देती हैं PLC को, PLC प्रोसेस करता है प्रोग्राम को और फिर आउटपुट देता है, फिर अगेन Field Instruments में मे बी मोटर और समथिंग एल्स, जो भी कुछ भी आउटपुट हो सकता है। उसके बाद हमारे पास आ गया software control, that is SCADA. SCADA is nothing but a software, full form है इसका supervisory control and data acquisition. Supervisory control data acquisition इसका सॉफ्टवेयर का फुल फॉर्म है SCADA का। सॉफ्टवेयर कंट्रोल हम लोग यूज़ करने लगे इंडस्ट्री में। सॉफ्टवेयर कंट्रोल हम लोग क्यों यूज़ कर रहे हैं? जनरली हमारे सॉफ्टवेयर कंट्रोल एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम पूरा का पूरा प्लांट डिज़ाइन कर लेते हैं। बिल्कुल वर्चुअली वैसा ही प्लांट होता है जैसा कि एक्चुअल प्लांट होता है, वैसा का वैसा प्लांट अपने सिस्टम में डिज़ाइन कर लेते हैं सॉफ्टवेयर में, SCADA सॉफ्टवेयर में। तो इसका फुल फॉर्म से ही इसकी फीचर्स का पता लग जाता है। First is supervisory. Supervisory means supervise करना। आपको पूरा प्लांट सुपरवाइज करना है तो आपको पूरे प्लांट में जाके घूमना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, रीडिंग्स लेनी पड़ेगी। That you can done, that you can do with the help of this software on your PC. और वो आप एक सिस्टम में आप उस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप पूरा पूरा प्लांट को सुपरवाइज कर सकते हैं। तो ये इसका पहला बेनिफिट था। सेकंड थिंग इज़ कंट्रोल. अगर आप कोई चीज़ कंट्रोल करना चाहते हैं प्लांट में तो भी आपको प्लांट में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से क्लिक करके किसी प्लांट की चीज़ को ऑन या ऑफ कर सकते हैं, तो आप इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। Last is data acquisition. Data collection करना आपको डाटा।
किसी फॉर्म में भी हो सकता है, जैसे मान लीजिए आपको किसी प्रेशर की, किसी पर्टिकुलर चीज़ की प्रेशर चेक करना है, लेवल चेक करना है, फ्लो चेक करना है, लेवल चेक करना है, या किसी तरह का भी डाटा आप फील्ड का लेना चाहते हैं, वो सारा का सारा आपको इस सॉफ्टवेयर पे मिल जाएगा। तो ये SCADA जो सॉफ्टवेयर है ये भी बहुत अब यूज़ होने लगा है इंडस्ट्री में। तो it also depend, it is also interfaced with PLC, क्योंकि SCADA एक सॉफ्टवेयर है, जो सॉफ्टवेयर है can not give signal directly to the field instruments, क्योंकि इनकी लैंग्वेज डिफरेंट होती है। सॉफ्टवेयर की लैंग्वेज एक के बी एम बी में होती है, Field Instruments की लैंग्वेज वोल्टेज करंट में होती है, तो ये आपस में एक दूसरे से इंटरफेस नहीं हो सकते। तो बीच में हमारे पास एक है PLC। SCADA जो है उसको PLC से इंटरफेस किया जाता है, PLC को Field Instruments से इंटरफेस किया जाता है, तो ये तीनों आपस में इंटरफेस होके चलते हैं। तो SCADA में अगर मान लीजिए हमने कोई सिग्नल देना है Field Instruments को, SCADA सिग्नल देगा पहले PLC को, PLC सिग्नल देगा Field Instruments को, ऐसे ही सिग्नल Field Instruments के पास पहुंचेगा। सपोज़ किसी टेम्परेचर सेंसर ने टेम्परेचर मुझे देना है तो वो पहले देगा Field Instrument से PLC को, PLC से SCADA में मुझे वो टेम्परेचर मिल जाएगा। Now we can see the temperature in SCADA. So this is the last slide. तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपको ऑटोमेशन के बारे में दी। आगे भी मैं ऐसे वीडियोस पोस्ट करता रहूँगा और हम इसको डिटेल्स में ही पढ़ेंगे, Field Instruments को, PLC को, SCADA को, या आप और भी कुछ जानना चाहते हैं वो सब भी हम लोग इसमें आपको डिटेल्स में बताएंगे। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you very much.